नासा के हब्बल स्पेस टेलीस्कोप के थ्रू एक ब्लैक होल ने एक स्टार को फांसा हुआ दिखाई देता है, जिसे हम टाइडल डिसरप्शन इवेंट कहते हैं। ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है, क्योंकि इसे ब्लैक होल के एग्जिस्टेंस की और उनके सराउंडिंग्स से इंटरेक्शन की एविडेंस मिलती है। टाइडल डिसरप्शन इवेंट देखना बहुत कम होता है, जहां एक ब्लैक होल अपने ग्रेविटी से एक अन्य स्टार को फंसा देता है। इस डेटा को देखकर साइंटिस्ट इन सेलेस्टियल फिनोमेना के बारे में और ज्यादा जानकारी पा सकेंगे। श्रेडेड स्टार यानी फटते हुए या टुकड़े टुकड़े कर दिए हुए स्टार। ये 300 मिलियन लाइट ईयर्स दूर है, लेकिन एस्ट्रोनॉमर ने हब्बल की पावरफुल अल्ट्रावायलेट सेंसिटिविटी का इस्तेमाल किया है, जो उस स्टार के लाइट को एनालाइज कर सके, जिससे उन्हें वायलेंट इवेंट के फोरेंसिक क्लूज मिलते हैं। हब्बल के डेटा ने एक बहुत तेज, गर्म छोटे साइज जैसा एक डोनट शेप का गैस का गोला पता लगाया है, जो सोलर सिस्टम के एक ब्लैक होल के अराउंड चक्कर लगा रहा है। ये स्वर्लिंग गैस एक स्टार था, जो अब ब्लैक होल के ग्रेविटी के चलते स्वर्ल हो रहा है। आमतौर पर एस्ट्रोनॉमर को डिसरप्शन इवेंट के शुरुआती दौर में सिर्फ कुछ ऑब्जर्वेशंस ही मिलते हैं, जब उसका तेज होना सबसे ज्यादा होता है। लेकिन इस एनर्जेटिक कॉलिजन की प्रॉक्सिमिटी और ब्राइटनेस की वजह से हब्बल ने अल्ट्रावायलेट डेटा को एक नॉर्मल टाइम पीरियड से बहुत ज़्यादा समय तक कलेक्ट किया है। ये साइंटिस्ट्स के लिए एक ऐसा रेयर अपॉर्चुनिटी है, जहां वो अपनी सोच के अकॉर्डिंग मॉडल्स बनाकर उससे हब्बल के ऑब्जर्वेशंस से कंपेयर कर सकते हैं। ये साइंटिस्ट्स के लिए एक एक्साइटिंग प्लेस है नोन और अननोन के बीच में।